hello दोस्तों, मैं आदित्य और आपके अपने YouTube channel Always Study में आप सभी का स्वागत करता हूं। और आज देखते हैं उत्तर प्रदेश के कुछ सामान्य ज्ञान क्वेश्चन जो कि उत्तर प्रदेश से रिलेटिव हैं। तो इससे पहले अगर आप नए हैं तो चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर करना ना भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन जो है देखते हैं, शरद अरविंद बोबड़े भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं, ये मतलब किस नंबर के न्यायाधीश हैं ये आपको बताना है। तो पहला विकल्प देखते हैं सैंतालीसवें, दूसरा है छियालीसवें, तीसरा है पैंतालीसवें और डी ऑप्शन है अड़तालीसवें। तो आप बताइए कि कौन से हैं, जो कि इसमें सही आंसर है पहला सैंतालीसवें शरद अरविंद बोबड़े भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं, जो कि ये सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश हैं। तो इनके बारे में थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं स्पष्टीकरण। सैंतालीसवें मुख्य मुख्य न्यायाधीश हैं। उन्होंने उन्होंने 18 नवंबर उन्नीस दो हज़ार उन्नीस को कार्यभार संभाला और वह 23 अप्रैल उन्नीस दो हज़ार इक्कीस को सेवानिवृत्त होंगे। इनसे पहले रंजन गोगोई भारत के मुख्य न्यायाधीश थे, जो कि छियालीसवें मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई जी थे। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। वर्तमान में सी जी आई सहित भारत के सर्वोच्च न्यायालयों में कितने न्यायाधीश हैं? तो एक पहला है इकतीस, दूसरा है चौंतीस, तीसरा ऑप्शन है उनतीस और चौथा ऑप्शन है तीस। तो जो बी ऑप्शन है चौंतीस, यही सही आंसर है। वर्तमान में सी जी आई के सहित भारत के कुल जो है और मुख्य न्यायाधीश सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों की संख्या जो है चौंतीस है। ठीक, चलिए ये थोड़ा सा इनके बारे में स्पष्टीकरण हम लोग कर लेते हैं। वर्तमान में भारत के मुख्य न्यायाधीश सहित भारत के सर्वोच्च न्यायालयों में चौंतीस मुख्य न्यायाधीश हैं। मुख्य न्यायाधीश नहीं, ये जो है सर्वोच्च न्यायालय में चौंतीस न्यायाधीश हैं। इन इससे पहले यह संख्या केवल इकतीस थी, जो कि जब रंजन गोगोई जी थे तो तब जो है जो संख्या थी ये जो है इकतीस ही थी। जब ये नए अभी जो वर्तमान में शायद चौंतीस हुए जो ये संख्या पहुंच गई चौंतीस, तो ये अभी जो है छः सात महीने के अंदर में ये हुआ है। तो पहले जो है इकतीस ही थी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अपने तीसरा जो क्वेश्चन है, भारतीय मूल के भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? भारतीय मूल के भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो जी वी मावलंकर, जी बी मावलंकर, दूसरा है न्यायमूर्ति एस के सरकार, डी सी ऑप्शन है सी डी सी डी देशमुख और डी ऑप्शन है न्यायमूर्ति हरिलाल जेकू जेंकूदास कानिया। तो ये जो डी ऑप्शन है यही ऑप्शन सही है, न्यायमूर्ति हरिलाल जेकूदास कार्निया। ठीक, तो इनके बारे में थोड़ा सा स्पष्टीकरण कर लेते हैं हम लोग। न्यायमूर्ति हरिलाल जाकी सुंदरदास कार्निया, ठीक, पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस से छः नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन तक पद धारण की अवधि अवधि है। जो इनकी जो कार्यभार था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से छः नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन तक ये जो है पद पे अपने बने रहे। ठीक, भारतीय मूल के पहले, ठीक, भारतीय मूल के पहले भारत भारतीय मुख्य न्यायाधीश थे। ठीक, लेकिन भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश सर मॉरिस ग्वेयर थे। सर मॉरिस एक अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतीस को पदभार संभाला था और 25 अप्रैल 25 अप्रैल उन्नीस सौ तिरालीस तक इस पद पर वे बने रहे। ठीक, तो अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, चौथा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ठीक, पहला, कमल नारायण सिंह भारत के सबसे लंबे समय तक कार्यरत मुख्य न्यायाधीश थे, पहला ऑप्शन है। जस्टिस वाई बी चंद्रचूड़ भारतीय सुप्रीम कोर्ट के सबसे कम समय तक मुख्य न्यायाधीश थे। तीसरा विकल्प है, भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश पैंसठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर पद पद पर रह सकता है। ठीक, तो देखते हैं, केवल ए और बी, केवल ए और पहला और तीसरा, बी सी ऑप्शन है केवल तीसरा, सी ऑप्शन है, डी ऑप्शन है केवल दूसरा और तीसरा। तो जो सी ऑप्शन है वही सही है। सी ऑप्शन कौन सा था देख लेते हैं। भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। ठीक, सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश पैंसठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर रह सकते हैं। ठीक, तो अगला क्वेश्चन हम लोग देखने से पहले इसके कुछ स्पष्टीकरण कर लेते हैं। कमल नारायण सिंह सबसे कम समय तक ये जो है राष्ट्रपति न्यायाधीश के पद पर रहे, जो कि सिर्फ और सिर्फ सत्रह दिन तक, ठीक, जो कि सबसे कम समय जो है ये था। सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश रहे, जबकि न्यायमूर्ति why we Chandrachud Bharat के सबसे लंबे समय तक कार्यरत मुख्य मुख्य न्यायाधीश हैं, जो दो दो हज़ार छः सौ छियानवे दिनों तक सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश रहे, जो कि ये बहुत बड़ी संख्या है, दो हज़ार दो सौ छियानवे, ठीक, दो हज़ार दो हज़ार छः सौ छियानवे छियानवे, ठीक, बहुत बड़ी संख्या है। इतने दिन तक ये जो है कमल नारायण सिंह कब सबसे सबसे कम समय तक रहे और जो कि न्यायमूर्ति why we Chandrachud ये सबसे ज़्यादा समय तक जो है अपने पद पर थे। तो अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना से संबंधित है? तो पहला विकल्प देखते हैं, अनुच्छेद एक सौ अड़सठ, अनुच्छेद एक सौ चौबीस, सी ऑप्शन है अनुच्छेद छिहत्तर, डी ऑप्शन है नब्बे। तो जो बी ऑप्शन है अनुच्छेद 124, यही विकल्प आपका सही है, ठीक। इसके बारे में थोड़ा सा स्पष्टीकरण हम लोग देखते हैं। संविधान के स्पष्टीकरण हम लोग देखते हैं। संविधान में अनुच्छेद 124 सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना और संचालन के बारे में परिकल्पना करता है, ठीक। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सही ढंग से मेल नहीं खाता है? पहला, अनुच्छेद नंबर पंद्रह न्यायाधीशों का वेतन आदि। अनुच्छेद संख्या 131 सर्वोच्च न्यायालय के मूल क्षेत्राधिकार। सी ऑप्शन देखते हैं, अनुच्छेद संख्या एक सौ सैंतीस सर्वोच्च न्यायालय की सहायक शक्तियाँ। और डी ऑप्शन देखते हैं, अनुच्छेद संख्या एक सौ तिरालीस सर्वोच्च न्यायालय की परामर्श करने की परामर्श करने की राष्ट्रपति की शक्ति। तो जो ये बी सी ऑप्शन है, अनुच्छेद संख्या एक सौ सैंतीस सर्वोच्च न्यायालय की सहायक शक्तियाँ हैं, यही विकल्प इसमें सही है। और हम लोग थोड़ा सा स्पष्टीकरण देख लेते हैं। अब हम लोग देखते हैं स्पष्टीकरण। अनुच्छेद नंबर एक सौ सैंतीस सुप्रीम कोर्ट द्वारा निर्णयों द्वारा निर्णयों या आदेशों की समीक्षा से संबंधित है, जबकि अनुच्छेद नंबर 140 सुप्रीम कोर्ट की सहायक शक्तियों से संबंधित है। ठीक, अगला विकल्प देखते हैं हम लोग। भारत के मुख्य न्यायाधीश किसको अपना इस्तीफा सौंपता है? जो भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं वो अपना जब इस्तीफा देना होता है तो किसको सौंपते हैं? तो भारत के राष्ट्रपति, भाई बेस बहुत साधारण सी बात है, अगर भारत के हैं तो भारत के ही राष्ट्रपति को देंगे, पहला ऑप्शन है। दूसरा देखते हैं, उच्च उच्चतम न्यायालय के वरिष्ठतम न्यायाधीश, तीसरा है स्पीकर, चौथा है कानून मंत्री, और इसमें जो विकल्प है ए, तो भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं उन्हीं को जो है अपना जो है भारत, भारत के जो मुख्य न्यायाधीश है होते हैं, जब इस्तीफा देते हैं तो भारत के राष्ट्रपति को ही अपना इस्तीफा सौंपते हैं। ठीक, स्पष्टीकरण थोड़ा सा देख लेते हैं इसमें। भारत के मुख्य न्यायाधीश, ठीक, सी जी आई भारत के राष्ट्रपति को अपना इस्तीफा सौंपता है। भारत के राष्ट्रपति भारत के मुख्य न्यायाधीश को शपथ दिलाते हैं। जो भारत के राष्ट्रपति होते हैं वो भारत के मुख्य न्यायाधीश को शपथ भी दिलाते हैं, ये भी आप समझ लीजिए। ठीक, तो अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, भारत के मुख्य न्यायाधीश कब तक पद पर रह सकता है? जो भारत के मुख्य न्यायाधीश होते हैं वो कब तक अपने पद पर रह सकते हैं? बासठ वर्ष की आयु तक, बी ऑप्शन है पैंसठ वर्ष या पाँच वर्ष की आयु तक, जो भी पहले हो। तीसरा ऑप्शन है पैंसठ वर्ष या तीन वर्ष की आयु तक, जो भी पहले हो। चौथा है डी वर्ष की आयु तक। तो जो ऑप्शन डी है आपका वही सही है। अभी इससे पहले हम लोगों ने बताया भी कि जो राष्ट्र मुख्य न्यायाधीश होते हैं वो पैंसठ वर्ष की आयु तक अधिकतम अपने कार्य पर कार्यभार संभाल सकते हैं। ठीक है, तो विकल्प यही आपका डी सही होगा। स्पष्टीकरण थोड़ा सा देख लेते हैं। भारत के मुख्य न्यायाधीश कार्यालय में पैंसठ वर्ष की आयु तक रहता है। समय से पहले सीजीआई को संसद सीजीआई को संसद द्वारा महाभियोग की प्रक्रिया में प्रक्रिया के माध्यम से ही हटाया जा सकता है। जो ये मुख्य न्यायाधीश होते हैं इनको आप ऐसे हटा भी नहीं सकते हैं, उसके लिए संसद द्वारा महाभियोग की प्रक्रिया के माध्यम से हटाया जा सकता है। अब महाभियोग क्या होता है भाई, ये जो विपक्ष होते हैं उसमें ये बताएंगे कि ये ऐसे काम नहीं कर रहे हैं, ऐसे काम नहीं कर रहे हैं, जो है तभी हटाया जा सकता है सबके मतों द्वारा। ठीक, तो ऐसे हटाया भी नहीं जाता कि आप हट जाइए। ठीक, उसके लिए कुछ पारित होगा अधिनियम जो है तभी हटाया जाएगा, या फिर बताया जाएगा कि ये ऐसी गलतियां कर रहे हैं। ठीक, तो अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो चलिए अगला क्वेश्चन शुरू करते हैं। भारत के मुख्य न्यायाधीश का वेतन कितना होता है? पहला विकल्प है दो लाख अस्सी हज़ार प्रति माह, बी है दो लाख पचास हज़ार, तीसरा है एक लाख दस हज़ार, तो और डी ऑप्शन है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो मुख्य न्यायाधीश का वेतन होता है वो है ऑप्शन ए दो लाख अस्सी हज़ार। जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं उनका ये पेमेंट होता है एक महीने का। ठीक, तो इसके बारे में थोड़ा सा स्पष्टीकरण कर लेते हैं।
सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को दो लाख अस्सी हज़ार प्रति माह वेतन प्लस उसके लिए निर्धारित अन्य भत्ते भी मिलते हैं। जैसे अन्य भत्ते क्या होते हैं? हवाई टिकट, घर का कुछ किराया वगैरह फ्री में मिलता है इनको, मकान भी सरकारी मिलता है, फ़ोन का चार्ज, और कहीं भी अगर ये दौरा कर रहे हैं तो इसका भी जो है सब सरकारी भत्ते में ही जाएगा, इनका पेमेंट नहीं कटता। ठीक, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? जो भारत के सर्वोच्च न्यायालय की पहली महिला थी वो कौन थी, देखते हैं। सुजाता मनोहा, रंजना देसाई, फातिमा बीवी, ज्ञान सुधा मिश्रा। तो देखते हैं ऑप्शन कौन सा है, और अगर आपको आता है तो बताइए। ऑप्शन जो सी है फातिमा बीबी, ये जो है भारत की सर्वोच्च न्यायालय की पहली जो है पहली मुख्य न्यायाधीश हैं। तो स्पष्टीकरण थोड़ा सा देख लेते हैं। भारतीय सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायालय और भारत की पहली महिला न्यायाधीश साक्षर राज्य केरल से ही थी। केरल जो है वहीं की थी ये। वह 6 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी से 29 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे तक भारत की सुप्रीम कोर्ट की जज थी, जो कि मुख्य न्यायाधीश जिसे कहते हैं वो थी, जो फातिमा बी बीवी जी थी। ठीक, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाया करिए, और वीडियो को जो है थोड़ा सा शेयर करिए अपने सोशल साइट्स पर, और अपने फ्रेंडों को भी वीडियो को भेजिए। ठीक, thank you.